सो गाइज़ आज हम लोग बात करने वाले हैं डॉल्बी एटमोस के बारे में। यहाँ पर जिनके भी फ़ोन में स्टीरियो स्पीकर्स है, जो भी फ़ोन आपने सुना है डॉल्बी एटमोस सपोर्ट करते हैं, उनमें आपको ये फीचर मिलता है। तो आप अपना स्पीकर साउंड इफेक्ट चेंज करके डॉल्बी एटमोस पे सेट कर लीजिए अगर आपका फ़ोन आपको ये प्रोवाइड करता है, जिससे आपको और बेहतर और क्लियर साउंड सुनाई देगी। तो यहाँ पर आज हम आपको इसकी सेटिंग बताएंगे। प्रैक्टिकल्स तो आपको वीडियो समझ में नहीं आएंगे, आपको हेडफोन लगा के सुनना पड़ेगा, बट यहाँ पर हम आपको प्रैक्टि इसकी सेटिंग्स दिखाएंगे किस तरह से सेटिंग्स काम करती है। तो हम यूज़ कर रहे हैं पोको एफ सिक्स, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना सब कुछ डिटेल में जानने के लिए। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, काफ़ी काम की वीडियो है, सभी के साथ शेयर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोज़ आपके लिए आती रहेंगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं अपने क्विक सेटिंग को। हमको क्विक सेटिंग में इसका टॉगल मिल जाता है। आप इसके अंदर जो है सेटिंग के अंदर जाकर साउंड इफेक्ट में जाकर भी इसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन हम क्विक सेटिंग से ओपन करेंगे।
Notification.
यहाँ पर फाइंड करेंगे Dolby Atmos,
Airplane mode. Setting. Quick share. DND. Location. Dolby Atmos.
इसको लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे हम,
Sound effects.
हमारी सेटिंग ओपन हो गई।
Sound effects. Sound effects. Dolby Atmos.
तो यहाँ पर आपको Xiaomi select हो रखा होगा, देखिए
Pop-up window on top. Stop recording. Xiaomi sound. Not selected.
एक तो Xiaomi sound है, दूसरा दूसरा है डॉल्बी एटमोस है।
Dolby Atmos.
तो यहाँ पर हमने Xiaomi Dolby Atmos को सिलेक्ट करके रखा है। बाय डिफॉल्ट Xiaomi sound होता है दोस्तों, Xiaomi वाले अपना करके देते हैं, हमने डॉल्बी एटमोस कर लिया।
Sound effects. Dolby Effects. Graphic equalizer. Custom.
अब यहाँ पर ग्राफिक इक्वलाइजर भी आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर कस्टम सेट है, देखिए आपको ऑप्शन दिखा,
Graphic e- graphic equal presets. Grid. Custom. Custom. B- rock.
ठीक है, रॉक अगर आपको चाहिए, जैज चाहिए, पॉप, तो ये ना इक्वलाइजर के अलग अलग इफेक्ट होते हैं, जो भी आप सेट करोगे उस तरह की आवाज़ आपके स्पीकर से आने लगेगी।
Rock. Jazz. J- pop. Pop. Classical.
तो जो भी आपको बढ़िया लगता है इनमें से वो आप सेट कर सकते हो। बैक करेंगे,
Sound. Immersive sound. Experience immersion and sense of space when audio is played. Ticked. Tick box.
ये सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है इमर्सिव साउंड। यहाँ पर अब इमर्सिव साउंड का मतलब क्या है, देखिए इसको ध्यान से एक बार फिर से पढ़िए।
Graph immersive sound. Experience immersion and sense of space when audio is played. Ticked. Tick box.
Sense of space मतलब आप जब इसको ऑन कर दोगे ना तो आप कुछ भी सुनोगे, जैसे गाने सुनोगे उसमें पता आपको रेवर्ब होता है, तो रेवर्ब क्या है, एक रूम में रिकॉर्डर है, बड़ा सा रेवर्ब है, बड़ा सा रूम है वो, मतलब एक तरह का जिसमें आवाज़ गूंज रही है। तो अब वो स्पेस आपको स्मार्टफोन में कैसे फील होगा, ये फीचर ऑन करने से फील होगा। ये ऑप्शन क्या करेगा, आपकी जो आवाज़ आ रही है स्टीरियो स्पीकर उसमें इमर्स ऐड कर देगा और स्टीरियो इफेक्ट और ऐड कर देगा। और अगर आप इसको लैंडस्केप लैंडस्केप करके सुन रहे हो तो आपको ये और भी इफेक्ट देगा ज़्यादा, और यहाँ पर जो है आपको एक सेंस ऑफ स्पेस फील होगा, जिस वजह से आपको स्टीरियो इफेक्ट का और ज़्यादा मज़ा आएगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर, आपको इसको ऑन करना है। आप इसको ऑन करके सुन के देखिए गाने वगैरह, आपको सच में फील होगा एकदम। मैंने भी इसको जो है यूज़ करके देखा है। अगर आपको लगता है ये अच्छी आवाज़ नहीं निकल रही है कुछ भी और, आप बंद कर सकते हो, लेकिन मेरे को तो बढ़िया लगा दोस्तों ये, और ये फीचर आपके लिए जानना जरूरी था, क्योंकि डॉल्बी एटमोस, डॉल्बी एक बहुत ही बेहतरीन टेक्नोलॉजी है ये विजुअल्स में भी काम कर रही है साउंड्स में भी काम कर रही है तो यूज़ इसका हमको करना चाहिए। देखते हैं।
Earphone controls.
अब आगे एयरफोन कंट्रोल आ गए तो यही फीचर था।
Microsoft Launcher.
आपको जो है इसको ज़रूर ऑन करके रखना है और इसका यूज़ करना है और कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको कैसी आवाज़ आ रही है।
Camera. Stop recording.
तो कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग और से जुड़ सकते हो, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।